हाँ रिकॉर्ड हो रहा है।
हो रहा।
प्रोग्रेस हो रहा है। तुम्हारे में बी नंबर ऑप्शन नहीं आता ना?
नहीं।
चलो तो हम लोग लिमिट देखेंगे, ठीक है? हाँ लिमिट देखेंगे ना। अब इसमें लोगो नहीं जाएगा ससुरा, यही दिक्कत। तो देखो लिमिट देखेंगे, लिमिट क्या होती है ना, उससे पहले हम लोग कुछ फंक्शंस के ग्राफ देखते हैं। जैसे हम लोग कहते हैं, ठीक है, जैसे हम लोग देखते हैं कि हमारे पास सिग्नम एक्स का ग्राफ होता है। सिग्नम एक्स का मतलब होता है, हाँ स्टार्टअप से, ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है।
एकदम स्टार्टअप से स्टार्ट।
लिमिट क्या स्टार्ट किए हैं हम? लिमिट एंड डेरिवेटिव, लेकिन उसमें का लिमिट है सिर्फ, ठीक है। तो पढ़ते रहिए, लिमिटलेस मत बन जाइए, ठीक। तो लिमिट हम लोग पढ़ना है और समझना है कि लिमिट का क्या मतलब होता है। कुछ रेडीमेड फॉर्मूले आएँगे जिनको इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करेंगे हम लोग। तो हम लोग जानते हैं कि हमारे पास जो सिग्नम एक्स होता है, signum x, S G N x कहते हैं, एक फंक्शन हो गया हमारा S G N x, x का फंक्शन होता है और जो डेफिनेशन होती है वो होती है मॉड एक्स अपॉन एक्स। इसका मतलब ये तय है कि x इक्वल्स टू जीरो पे ये डिफाइंड नहीं होगा, है ना। तो क्योंकि x इक्वल्स टू जीरो डालते ही नीचे क्या आ जाएगा, डिनोमिनेटर में जीरो आ जाएगा, और जीरो से हम किसी भी नंबर को डिवाइड नहीं करते हैं क्योंकि वो उसकी कोई डेफिनेशन नहीं है, इसलिए कहते हैं वो अनडिफाइंड होता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम इसको पीस वाइज फंक्शन में देखें तो हम कहेंगे कि अगर x पॉजिटिव है, ठीक है, अगर x पॉजिटिव है, इधर x ग्रेटर देन जीरो है, तो आप कहोगे कि ये हो जाएगा प्लस x से खुलेगा मॉड अपॉन x, कट जाएगा, क्या आएगा, वन आएगा। इसका मतलब कि ये एक, इसकी हमेशा वैल्यू वन आने वाली है, तो कहीं वन होगा यहाँ पे और वन हमेशा आने वाला है। इसका मतलब हॉरिजॉन्टल लाइन होगा पैरेलल टू किसके, पैरेलल टू एक्स एक्सिस। तो ये हो गया आपका सिग्नम एक्स। किसी एक्स पे, x इक्वल्स टू वन पे भी बात करें तो वन आएगा, x इक्वल्स टू किसी टू पे बात करें तब भी वन आएगा, x इक्वल्स टू थ्री पे बात करें तब भी वन आएगा, x इक्वल्स टू जिस किसी x पे ढाई पे बात करें, टू पॉइंट फाइव बात करें तब भी वन आएगा। क्यों? क्योंकि x ग्रेटर देन जीरो के लिए कांस्टेंट फंक्शन है, ठीक है। अब अगर, अगर x लेस देन जीरो की बात करें तो हमने यहां लिख दिया कि ये प्लस वन आ रहा है अगर x पॉजिटिव है तो, इफ x इज पॉजिटिव, इसे कहते हैं एक टुकड़ा हो गया फंक्शन का, पीस हो गया एक फंक्शन का। अब अगर हम कहें कि if X क्या हो जाए? निगेटिव हो जाए। X negative होते ही जो मॉड x है वो किससे किससे खुलेगा? माइनस एक्स से खुलेगा। और इसकी वैल्यू अब प्लस वन ना आके क्या आएगी? माइनस वन आएगी। इसका मतलब जो इस फ़ंक्शन का बिहेवियर है x negative के लिए वो बदल जाएगा। अब वो वन नहीं रहेगा, उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? माइनस वन हो जाएगी। तो ये हो गई बात x less than zero के लिए अब सारी वैल्यू इसकी माइनस वन आनी है। लेकिन x equal to zero पे कितना आना है? तो ये डिफाइन कर दिया गया अलग से कि x equal to zero पे इसकी वैल्यू क्या होगी? ज़ीरो होगी। तो हम कहेंगे अगर x zero है, if x equal to zero, तो हम कहेंगे कि इसकी वैल्यू ज़ीरो हो। तो ये सिग्नम फ़ंक्शन हो गया, ठीक है, सिग्नम फ़ंक्शन हो गया जो एक कांस्टेंट फ़ंक्शन होगा, x greater than zero के लिए अलग होगा, x less than zero के लिए अलग होगा और x equal to zero के लिए क्या होगा? अलग होगा। ये तीन टुकड़ों में डिफाइंड है, इसीलिए इसे कहते हैं टुकड़ों टुकड़ों में डिफाइंड है, इसलिए इसे कहते हैं पीस वाइज फ़ंक्शन। ये क्या है? पीस वाइज फ़ंक्शन है, ठीक है। एक टुकड़ा ये हो गया, एक टुकड़ा ये हो गया और ठीक। अब बात करते हैं फ़ंक्शन के बिहेवियर की, है ना, कि x equal to zero पे फ़ंक्शन का बिहेवियर कितना है। अच्छा, तो अब हम पॉज कैसे करें, चलो। तो देखिए, जब भी हम लोग करते हैं, हम लोग कहेंगे कि x equal to zero पे फ़ंक्शन की वैल्यू ज़ीरो है, है ना। तो अगर हम बात करें कि फ़ंक्शन की वैल्यू, जो ये फ़ंक्शन है सिग्नम x, अगर इसे एफ़ एक्स कह रहे हैं, है ना, तो एफ़ एक्स की वैल्यू से y है, ये एफ़ एक्स कह रहे हैं, ये वाला जो ग्राफ है, तो हम कहेंगे कि x equal to zero पे इसकी वैल्यू, मतलब f of zero, function की ज़ीरो पे वैल्यू कितनी है? ज़ीरो है, जो यहाँ दिखाई गई है ग्रीन से, ये ज़ीरो है। लेकिन अगर हमें ज़ीरो के नेबरहुड में, पड़ोस में बात करनी है कि इसका x equal to zero के आसपास कैसा बिहेवियर है, इसी को कहते हैं limiting value of function around the particular value. इसका मतलब कि हम कहेंगे x के, ये x equal to zero है, अगर हम इधर से दौड़े दौड़े आते हैं, है ना, इधर से आते हैं और यहाँ से आके देखते हैं कि अरे फ़ंक्शन की हाइट कितनी है, तो हमें कितना दिख रही है, प्लस वन यूनिट, है ना। तो हम इस बात को मैथमेटिकली लिखेंगे कैसे? हम ये कहेंगे कि जब भी लिमिट क्या है, लिमिट की वैल्यू हमने देखा कहाँ पे, फ़ंक्शन की वैल्यू हम ऐसे कहें, फ़ंक्शन की वैल्यू ज़ीरो से थोड़ा ज़्यादा पे, क्या कहेंगे, थोड़ा ज़्यादा, ज़ीरो से थोड़ा ज़्यादा, तो ये कहते हैं क्वालिटेटिव वैल्यू है। ज़ीरो से प्लस, ज़ीरो प्लस का मतलब होता है थोड़ा सा ज़्यादा, ये बात समझ में है ना। तो हम कहेंगे x की ज़ीरो से थोड़ा ज़्यादा पे जो वैल्यू है वो क्या है, प्लस वन है। इसी को कहते हैं left hand behaviour of the function, या टेक्निकली कहते हैं लेफ़्ट हैंड लिमिट। क्या कहते हैं, लेफ़्ट हैंड लिमिट। अच्छा, इसको और कैसे लिखते हैं, हम लोग कहते हैं कि इसको ऐसे सोचा जाए कि अगर हम कहेंगे लिमिट, इसको लिखते हैं लिमिट, है ना, कैसे लिखेंगे कि फ़ंक्शन के वैल्यू हम ऐसे सोचेंगे ज़ीरो प्लस एच पे, लेकिन एच बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, है ना, क्योंकि हमें पड़ोस में देखना है, ज़ीरो के आसपास देखना है, और ज़ीरो के आसपास देखना है तो बहुत दूर नहीं जाना है, उसके काफी प्रॉक्सिमिटी में रहना है, काफी क्लोज रहना है। इसका मतलब कितना क्लोज रहना है, जैसे ये h distance बना के रहना है, और जो h है वो अप्रोचिंग टू क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए। इसका मतलब पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन है ना, पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन बहुत कम, तो ज़ीरो पे नहीं देख रहे हैं, एग्जैक्टली ज़ीरो पे नहीं देख रहे हैं, लेकिन ज़ीरो के काफी क्या है, प्रॉक्सिमिटी में है, ठीक है। तो ज़ीरो के शिवम, ज़ीरो के प्रॉक्सिमिटी में है, ज़ीरो के काफी क्लोज है, लेकिन ये क्लोजनेस किधर से आ रही है, इस साइड से आ रही है, ये बात समझ में है ना। इसीलिए इसे, अच्छा ये R H L right hand limit कहते हैं ना, ये राइट हैंड से हम आ रहे हैं तो हम कहते हैं ये राइट हैंड बिहेवियर है फ़ंक्शन का। इसका मतलब that is called right hand limit of the function. और इसकी वैल्यू बताओ कितनी है, तो ये लिख दिया जाएगा limit h approaching to zero, क्या हो जाएगा, एफ ऑफ़ क्या हो जाएगा यहाँ पे, एच हो जाएगा, ज़ीरो प्लस एच तो ये होता है ना। और इसकी वैल्यू ग्राफ से हमें वन दिख रही है अभी, बाद में हम कैलकुलेट करना सीखेंगे। तो that is right hand behaviour around the x equals to zero, या इसी को हम कहें right hand limit of the function कितना है, वन है। अब हम कहते हैं क्या लेफ़्ट हैंड बिहेवियर सेम है, कितनी बार ये ज्वाइन कर रहा है, तो आ, हम देखेंगे लेफ़्ट हैंड बिहेवियर क्या सेम है, तो लेफ़्ट हैंड देखो, अगर आप लेफ़्ट हैंड से दौड़ के आते हो, इधर से आते हो भाग के, तो बताओ यहाँ पे क्या ऊपर फ़ंक्शन कहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो कहोगे अच्छा ऊपर तो नहीं है, इसका तो नीचे चलते हैं, हाँ मिल गया, ये रहा, हाइट कितनी है, माइनस का वन। इसका मतलब जो function x equals to राइट हैंड में था, उसका राइट हैंड का जो बिहेवियर था वो डिफरेंट है और लेफ़्ट हैंड का बिहेवियर क्या है? डिफरेंट है। तो हम लिखेंगे कैसे इसको? हम कहेंगे कि फ़ंक्शन की वैल्यू हमने जब इन्वेस्टिगेट किया ज़ीरो से थोड़ा सा पहले, थोड़ा सा पहले मतलब ज़ीरो माइनस पे, ये क्वालिटेटिव एंड ऑल तरीका है कहने का, लेफ़्ट हैंड बिहेवियर कहा जाएगा, या इसी को क्या कहेंगे? Left hand limit of the function. अच्छा, ये हम लोग हटाते हैं और क्वांटिटेटिव कर लेते हैं, तो हमने कहा कि इसे कहेंगे ज़ीरो माइनस एच, ज़ीरो से थोड़ा पहले देखे, माइनस एच पहले देखे, ये बात समझ में आया ना? लेकिन ये एच बहुत बड़ा ना हो जाए, एच को आप प्रॉक्सिमिटी के लिए कहोगे ये काफी कम है, एच अप्रोचिंग टू क्या है? ज़ीरो है, जो एच की लिमिटिंग वैल्यू है अप्रोचिंग टू ज़ीरो है, तभी आप क्लोज रहोगे, प्रॉक्सिमिटी में रहोगे ज़ीरो के। इसका मतलब ये लेफ़्ट हैंड लिमिट क्या हो गया? लेफ़्ट हैंड लिमिट लिखने का तरीका हो गया limit h approaching to zero, और क्या लिखेंगे? F of zero minus h क्या होगा? माइनस एच हो जाएगा। ये हो गया, और इसकी वैल्यू हमें दिख रही है वो क्या आ रही है? माइनस वन आ रही है। अब हम ये कहेंगे चूँकि फ़ंक्शन का बिहेवियर जो हमने फ़ंक्शन ड्रॉ कर रखा है, इसका बिहेवियर x left hand में अलग है और राइट हैंड में क्या है? अलग है। इसका मतलब इसका बिहेवियर बदल रहा है, है ना, यूनिफॉर्म नहीं है। तो हम कहेंगे x equal to zero पे लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। क्यों? क्योंकि लेफ़्ट हैंड लिमिट अलग है, मतलब लेफ़्ट हैंड बिहेवियर अलग है और राइट हैंड बिहेवियर क्या है? अलग है। तो हम कहेंगे यहाँ पे, ये दूसरा इक्वेशन हम मान लीजिए, ठीक है, ये दूसरा इक्वेशन है, ये पहला इक्वेशन है। तो हम कहेंगे कि लिमिट जो एल एच एल है not equal to R H L, that implies limit at x equals to zero does not exist, does not exist. समझ आ गया ना? जब दोनों बिहेवियर सेम होंगे तब हम कहेंगे लिमिट क्या कर रहा है? एग्जिस्ट कर रहा है। तो दो पॉइंटर, लिमिट का मतलब क्या होता है, जो हमने आपके दिमाग में आउटलाइन खींचने की कोशिश करी है, इसका क्या मतलब है? लिमिट का मतलब है बिहेवियर चेक करना किसी पर्टिकुलर वैल्यू के अक्रॉस। क्या क्या अगर हम लोग ये कहेंगे कि फ़ंक्शन का behaviour x equals to a पे हम इन्वेस्टिगेट करना चाहते हैं, कहां पे इन्वेस्टिगेट करना चाहते हैं? A पर। तो एग्जैक्टली a पे हम बात नहीं करने वाले हैं, उसके पड़ोस में बात करने वाले हैं। A से थोड़ा कम पे बात करेंगे, a से थोड़ा कम पे बात करेंगे, इसका मतलब हम लेफ़्ट हैंड बिहेवियर देखना चाहते हैं, तो इसे कहेंगे ये लेफ़्ट हैंड लिमिट है।
Left hand limit L H L है। या इसी को हम कैसे लिखेंगे, कितना क्लोज रहना चाहते हैं, तो हम कहेंगे ये माइनस जो लिखा है क्वालिटेटिव हटाते हैं, एच से रिप्लेस कर देते हैं, ए माइनस एच। लेकिन एच तो यहाँ कुछ भी हो सकता था, 10, 15, 20, 25, कोई कुछ भी रख सकता है, क्लेम कर सकता है, लेकिन हमें प्रॉक्सिमिटी में रहना है। तो हम कहेंगे इसकी वैल्यू काफी कम, एच अप्रोचिंग टू क्या होगा, जीरो होगा। इसे कहेंगे लिमिट एच अप्रोचिंग टू क्या है, जीरो है। ये हो गया लेफ्ट हैंड लिमिट या left hand behaviour of the function. ये बात समझ में आ गया ना? तो ये हो गया। नाउ अब हम लोग क्या करेंगे, अगर अब अभी तो ए के हमने लेफ्ट हैंड में इन्वेस्टिगेट किया उसका बिहेवियर, अब कहाँ इन्वेस्टिगेट करेंगे, राइट हैंड से इन्वेस्टिगेट करेंगे। तो आरएचएल के लिए किसी x इक्वल्स टू ए पर हम कहेंगे कि जो ए के बाद है, ए प्लस पे हम देखना चाहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि हम राइट हैंड के बारे में चिंता कर रहे हैं, राइट हैंड बिहेवियर के बारे में चिंता कर रहे हैं, मतलब राइट हैंड लिमिट के बारे में चिंता कर रहे हैं। इसका मतलब फंक्शन की वैल्यू ए से थोड़ा ज्यादा पे, ए प्लस एच पे, और ये एच क्या होगा, limit h approaching to always क्या रहेगा, जीरो रहेगा। तो इसे हम लोग कहेंगे ये आरएचएल है। ये क्या कहा जाएगा, आरएचएल, राइट हैंड लिमिट। इसका मतलब फंक्शन की जो बिहेवियर है, दोनों बिहेवियर हमें इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा, ठीक है। इसके लिए बहुत सारे फॉर्मूला हम लोग डिराइव करेंगे। अभी तो हम लोग सिंपल सिंपल समझ रहे हैं कि हमें ये करना होता है, ठीक है, नोट कर लो। तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं बिहेवियर चेक करना। सपोज हमारे लिए क्वेश्चन आ गया फाइंड, जैसे ये एफ एक्स है, एफ एक्स का ग्राफ है, हमने बता दिया फंक्शन एफ एक्स का ग्राफ क्या था, f x equals to signum x है। सिग्नम एक्स का मतलब मॉड एक्स अपॉन क्या है, एक्स है, जो ये ग्राफ बना रखा है। नाउ वी, uh, समवन सेज कि calculate the limit, limit x approaching to 1 f x, ये कैलकुलेट करिए, ये इसकी वैल्यू क्या आएगी। इसका मतलब हमें जो क्वेश्चन दे रखा है वो ये कह रहा है कि फंक्शन के, फंक्शन का बिहेवियर इन्वेस्टिगेट करिए या चेक करिए around x equals to 1। इसका मतलब हम लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे, राइट हैंड लिमिट निकालेंगे, ठीक है, और फिर बात करेंगे दोनों इक्वल है या नहीं है। अगर इक्वल नहीं है तो हम कहेंगे बिहेवियर यूनिफॉर्म नहीं है, मतलब लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही है। अगर दोनों इक्वल आ गए तो हम क्लेम कर देंगे यूनिफॉर्म है, लिमिट एग्जिस्ट कर रही है और वो लिमिट की वैल्यू हो गई। तो चलिए, तो सबसे पहले बात करते हैं किसकी, लेफ्ट हैंड लिमिट की। Left hand limit, left hand limit का मतलब हम लेफ्ट साइड से रहेंगे तो हम x इक्वल्स टू 1 पे इन्वेस्टिगेट करना चाहते हैं, लेकिन इधर से आएंगे, ये बात समझ में आया ना। तो a से थोड़ा कम पे, तो हम कहेंगे फंक्शन की वैल्यू हम 1 माइनस पे देखना चाहते हैं।
एक तरीका है जो कुछ टीचर इस तरह से बात करते हैं। दूसरे टीचर कैसे बात करते हैं? सीधे बात करते हैं f of one minus h पे, लेकिन h क्या है? H approaching to zero है, ताकि प्रॉक्सिमिटी वन के प्रॉक्सिमिटी में रहिए, कुछ ऐसे बात करते हैं। अब जहां जहां x रखा गया है, जहां जहां x है वहां पे आप क्या प्लेस करने वाले हो? वन माइनस एच। तो जहां जहां x दिख रहा है सिंपली बिना डरे हुए वन माइनस एच रख दीजिए और बाकी स्ट्रक्चर को वैसे ही कॉपी करिए। तो हम कहेंगे कि ये हमें दिख रहा है limit h approaching to zero और ये हो जाएगा mod of one minus h, क्योंकि x की प्लेस पे हमें प्लेस करना था, और नीचे क्या हो गया? वन माइनस एच हो गया। ठीक है, अब h की वैल्यू जीरो प्लेस कर दीजिए। ठीक है, अच्छा ये बताओ वन माइनस एच, शिवम तुम बताओ पॉजिटिव होगा कि निगेटिव होगा? वन माइनस एच
सर पॉजिटिव होगा।
तुम बताओ मानसी। पॉजिटिव, क्योंकि वन में से जो घटा रहे हैं वो बहुत छोटा घटा रहे हैं, तो निगेटिव तो नहीं होने वाला। निगेटिव तब होता वन से जब बड़ा दो तीन घटा देते, लेकिन h बहुत छोटी वैल्यू है तो वन से छोटा सा घटाएं तो पॉजिटिव आएगा। और जब ये इंश्योर हो जाए कि मॉड के अंदर क्वांटिटी पॉजिटिव है, होल ये वाली पूरी पॉजिटिव है, तो मॉड लगाने का कोई मतलब नहीं रहता है। तो पहला ऑब्स्टेकल है मॉड के बारे में सोचना। जब भी मॉड आता है, एब्सोल्यूट वैल्यू आता है कि वो कैसे हटाएंगे, वो हटाने के बाद एल्जेब्रा आ जाती है, क्लास एट का क्वेश्चन बन जाता है। तो हमने कहा अब तो हटा सकते हैं, हमें गारंटी है, हम गारंटी दे सकते हैं अंदर वाला क्या है, पॉजिटिव है। तो हमने हटा दिया मॉड और लिख दिया बिना मॉड के expression h approaching to zero, one minus h upon नीचे भी क्या है वन माइनस एच। कटने से मतलब रखने से पहले काट दिया तो वन बच गया। अब h बचा ही नहीं रखने के लिए जीरो, तो इसे ढूंढने का क्या फायदा है? आंसर क्या आ गया? वन आ गया। और ये आना भी था, देख लो वन के लेफ्ट में बिहेवियर हाइट कितनी है, वन है। लेकिन आपको हर चीज का ग्राफ तो ड्रॉ करना नहीं आता है ना, ड्रॉ करना करने जाओगे आपको तो ये एल्जेब्रिक मैनिपुलेशन बस करने पड़ेंगे, है ना। ये अलग की बात है कि हम बता रहे हैं आपको ग्राफिकल कि ग्राफ में हो क्या रहा है और हम जो एल्जेब्रिक कर रहे हैं उसका क्या कॉन्सिक्वेंस, क्या सुपरविजन है। तो हमने कह दिया कि हमारा फर्स्ट रिजल्ट हो गया। इसी तरह से हम बात करेंगे कौन से बिहेवियर की, राइट हैंड लिमिट की बात करेंगे। तो जो राइट हैंड लिमिट हो गया that means R H L. R H L क्या हो जाएगा, लिमिट सॉरी फंक्शन की वैल्यू वन से थोड़ा ज्यादा पे। तो ये कुछ टीचर ऐसे बात करेंगे, डरना नहीं है, समझना है इसका क्या मतलब है। वन प्लस का मतलब हुआ फ़ोन है ना? वन प्लस टेन या वन प्लस नाइन not हो तो वन प्लस का क्या मतलब हुआ? वन से थोड़ा ज़्यादा, है ना? इसका मतलब कितना ज़्यादा? तो हम कहेंगे वन प्लस क्या हो गया? स्मॉल एच लेकिन स्मॉल एच को रेस्ट्रिक्ट करना ज़रूरी है कि ये भाई बहुत ज़्यादा नहीं है अप्रोचिंग टू ज़ीरो है, बहुत छोटा है इसकी लिमिटिंग वैल्यू तो हम कहेंगे, ये रख दिया, अब क्या करेंगे? अब कुछ नहीं करना है। फ़ंक्शन की डेफिनेशन ढूंढो, क्या दिया गया है? उसके एक्स पे क्या रिप्लेस करोगे? वन प्लस एच रिप्लेस करोगे। तो डेफिनेशन तो यही ओरिजिनल है। यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। तो that is बाकी स्ट्रक्चर वैसे कॉपी करना है। H approaching to zero one plus h का mod upon one plus h अब बताओ, जो मॉड के अंदर वाली क्वांटिटी है, इसके ऊपर क्या कोई डाउट है कि ये पॉजिटिव नहीं होगा? अरे वन प्लस है ना तो वन प्लस है तो थोड़ा ज़्यादा ही है, पॉजिटिव ही है है ना? तो हम कहेंगे मॉड का रखने का कोई मतलब नहीं है। मॉड को रिमूव कर देते हैं। तो हम कह दिए कि बिना मॉड के one plus h upon one plus h और ये जाएगा कट, ठीक है? क्या हो जाएगा? ये वन आ जाएगा। अब एच हटा देंगे क्योंकि एच बचा नहीं रखने के लिए लिमिट तो आंसर क्या आ गया? वन आ गया। तो लेफ़्ट हैंड बिहेवियर और राइट हैंड बिहेवियर दोनों बराबर आ गए। इस बार लिमिट क्या कर गई? एग्जिस्ट कर गई। और जो लिमिट की वैल्यू है, वो क्या है? वन कही जाएगी। ठीक है? नोट करो। तो limit h approaching to zero क्या हो जाएगा? X की प्लेस पे बस ये रखिए तो टू माइनस एच ये तो x की प्लेस पे रखा है, और माइनस टू
अच्छा माइनस एच बचेगा ओ,
ठीक है? फिर क्या हो जाएगा? टू माइनस एच और माइनस टू देखिए, शुरू में लिख के करना पड़ता है, वरना समझ नहीं आता कौन कहाँ रखा रहा है। अब बताओ मॉड के अंदर क्या बचा है? माइनस का एच गारंटी है कि निगेटिव है तो किससे खुलेगा? माइनस से कि प्लस से? माइनस से खुलेगा, क्योंकि गारंटी है अंदर वाला निगेटिव है तो माइनस ऑफ़ माइनस एच हो गया। और नीचे वाला तो खुल नहीं रहा है तो अकेले ही माइनस एच रहेगा। और ये कॉपी करेंगे limit h approaching to zero. अब माइनस माइनस प्लस हो गया, कट के माइनस वन आ रहा है। सबको दिख रहा है नहीं दिख रहा है? नहीं दिख रहा तो नहीं जानते कुछ।
दिख रहा।
हाँ। अब इसी तरह से राइट हैंड लिमिट निकालेंगे, और वो क्या आएगा? टू प्लस पे निकालोगे ना तो प्लस वन आएगा, ठीक है?
बस एक्स प्लस एच का डिफरेंस हो जाएगा उसमें।
जाएगी। तो देखिए, कोई भी जो नंबर होता है, जैसे हमने कह दिया 5.7 अब इसमें दो चीजें हैं, ठीक है, इसके बारे में देखा जाए तो ये जो 5.7 है, ठीक है, ये इससे कम, इस, इससे पहले इंटीजर कौन होगा, 5 होगा, और इसके ऊपर वाला इंटीजर कौन होगा, 6 होगा। इसका मतलब ये जो नंबर है 5 और 6 के बीच में है। तो अगर कोई ये कहता है कि इसका इंटीग्रल पार्ट 5.7 का इंटीग्रल पार्ट कितना होगा, स्क्वायर ब्रैकेट में लिखते हैं, है ना। अब सोचो, सोचो केमिस्ट्री में अगर किसी मॉलिक्यूल को यहाँ रख दिया जाए और स्क्वायर ब्रैकेट लगा दी जाए, इसका मतलब होता है कंसंट्रेशन ऑफ that स्पेसी। उस स्पेसी का कंसंट्रेशन बताइए, मोलरिटी, मोलरिटी, नॉर्मलिटी, है ना, कंसंट्रेशन बताइए। मैथ में अगर रख दिया जाए स्क्वायर ब्रैकेट में तो अलग-अलग भाषा होती है। जैसे हम इंटरवल दिखाते हैं, क्लोज इंटरवल, ओपन इंटरवल, लेकिन यहाँ एक ही वैल्यू है, कॉमा नहीं लगा, इसका मतलब इंटरवल नहीं दिखाया जा रहा है। यहाँ पे एक फंक्शन का काम कर रहा है जिसे कहते हैं ग्रेटेस्ट इंटीजर्स, है ना, या इंटीग्रल वैल्यू, या कंप्यूटर की भाषा में कहते हैं floor value of the function. तो बताओ, फ्लोर ये हो गया छत, ये हो गया फ्लोर, तो 5.6 की फ्लोर वैल्यू कितनी हो गई, 5 हो गई। 5.7 की फ्लोर वैल्यू कितनी हो गई, 5। दूसरी भाषा में 5.7 में जो इंटीग्रल पार्ट है, जो इंटीजर वाला पार्ट है, वो 5 है, ये कहना है। और अगर कोई कहता है कि इसका फ्रैक्शनल पार्ट कितना है, तो हम कहेंगे जो फ्रैक्शनल पार्ट होता है वो कितना है, करली ब्रैकेट में दिखाते हैं, ये एक फंक्शन हो गया fractional part of the x, वो पॉइंट क्या है, 7 है। इसका मतलब कि 5.7 इंटीग्रल पार्ट और फ्रैक्शनल पार्ट से मिलके बना है। तो किसी इसी तरह से कोई भी नंबर x है, कोई भी रियल नंबर x है, वो दो, इसके दो पार्ट होंगे, एक हो जाएगा इंटीग्रल पार्ट और दूसरा क्या हो जाएगा, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x हो जाएगा। ये बात समझ में आ गया। अब किसी ने ये कह दिया कि सर 6 है, अब 6 का इंटीग्रल पार्ट बताइए, तो हमने कहा ये तो पूरा का पूरा 6 है। अच्छा, कहा अच्छा ठीक है, तो इसका फ्रैक्शनल पार्ट बताइए। हम कहे फ्रैक्शनल पार्ट इसका क्या है, 0 है, देयर इज नो फ्रैक्शन। इसका मतलब ये प्योरली क्या है, इंटीग्रल वैल्यू है, इंटीजर है। दूसरा किसी स्टूडेंट आ गया, कहा अच्छा अब ये बताइए 0.6 अगर होता तो इसका इंटीग्रल पार्ट कितना हो जाता। हमने कहा कि 0.6 का मतलब ये हुआ कि ये 0 के ऊपर होगा और 1 के नीचे होगा, तो फ्लोर वैल्यू कितनी दिख रही है, 0 दिख रही है। तो हम कहेंगे इंटीग्रल पार्ट क्या हो गया 0.06 का, 0 हो गया। अगर कोई कहे अच्छा सर इसका फ्रैक्शनल पार्ट कितना होगा, तो हमने कहा ये तो 0.6 ही है, पूरा पूरा फ्रैक्शन ही तो है, ये 0.6 हो गया। ये बात समझ में आया ना।
तो ये कहा जाएगा प्योरली फ्रैक्शन है, ये प्योरली इंटीजर है और ये मिक्स हो गया, दोनों पार्ट है। तो हम ये बात नोट कर लेंगे कि कोई भी x है उसको हम इंटीग्रल पार्ट ऑफ x और प्लस क्या लिख सकते हैं, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x। जहां पे इंटीग्रल पार्ट ऑफ x जो होता है ये less than or equals to क्या होता है, x होता है, less than equals to x होता है। ठीक है, ये बात समझ में आ गया, समझ में आ गया ना। अब हम बात करेंगे कुछ क्वेश्चंस की और इसके ग्राफ की बात कर ले पहले। अच्छा नोट करो,
तो शायद
now we have to calculate, ठीक है, आपको क्वेश्चन दे दिया गया है, से क्वेश्चन है, we have to calculate the limit integral part of x minus one और x अप्रोचिंग टू वन है, ठीक है, ये कैलकुलेट करना है। तो हमें जाहिर सी बात है कि जो इंटीग्रल पार्ट ऑफ x है, ठीक है, इसे हम लोग ग्राफ के टर्म में अगर देखें, चलिए पहले सिंपल कर लेते हैं ना, ज्यादा हम लोग ऊटपटांग नहीं करते हैं। इंटीग्रल पार्ट ऑफ क्या कर लेते हैं, x कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम ग्राफिकल इसका अप्रोच बता देते हैं ताकि हम लोग अपने एल्जेब्रिक अप्रोच से मैच करा पाए। हम लोगों को फाइनली, हाँ, हम लोगों को फाइनली एल्जेब्रिक अप्रोच ही दिखानी होती है, लेकिन चूंकि ग्राफ हम बता सकते हैं आपको और आप समझ सकते हैं, इसलिए बता दिया जा रहा है। देखिए कैसे ग्राफ बनाते हैं इंटीग्रल पार्ट ऑफ एक्स का। तो इंटीग्रल पार्ट ऑफ एक्स जो होता है वो स्टेप फंक्शन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्टेप फंक्शन, सीढ़ियों वाला फंक्शन। ठीक है, ये वन हो गया। इसका मतलब जीरो से वन अगर कोई वैल्यू लेते हो तो उसकी वैल्यू, इंटीग्रल पार्ट वैल्यू हमेशा जीरो आने वाली है। अब अगले स्टेप में एक स्टेप और चले गए हम लोग ऊपर, ये हो गया वन, वन हो गया। इसका मतलब x की वैल्यू अगर वन से लेके टू के बीच में है, वन से टू के बीच में है, तो जो इंटीग्रल पार्ट ऑफ x है वो क्या आने वाला है, वो आने वाला है वन से बड़ा है और टू से छोटा है। इसका मतलब जो इंटीग्रल पार्ट की वैल्यू आने वाली है, जैसे आप कह सकते हो वन पॉइंट थ्री, उसका इंटीग्रल पार्ट वन आ जाएगा। एक स्टेप हो गया। अगर x की वैल्यू दो और तीन के बीच में है तो एक स्टेप और ऊपर चले जाएंगे हम लोग और उसकी वैल्यू हो जाएगी प्लस का टू। तो ये जो वैल्यू आने वाली है, ये आने वाली है, इधर हमेशा ओपन रहता है ना, जो लेफ्ट हैंड साइड में रहता है वो हमेशा ओपन रहता है, और राइट हैंड साइड में हम बाउंड्री को इंक्लूड करते हुए चल रहे हैं, डार्क बना रहे हैं। ध्यान, ये नोटिस करने वाली बात है। इसका मतलब कि x की वैल्यू अगर टू से थ्री के बीच में है, सपोज हमने ले लिया थ्री पॉइंट एट ले लिया, तो इसका इंटीग्रल पार्ट कितना दिख रहा है, हाइट टू दिख रही, अरे सॉरी ये टू से थ्री के बीच में है ना, टू पॉइंट एट, इसका इंटीग्रल पार्ट कितना दिख रहा है, टू दिख रहा है। ये इसीलिए सीढ़ियों टाइप का है ना, इसीलिए इसका दूसरा नाम होता है, स्टेप फ़ंक्शन
फिर से बताइए।
ठीक, अब वीडियो देख लेना, समझ में आ जाएगा। ठीक है?
हाँ सर सर प्लीज़
देखो, हम लोगों ने कहा कि जब x की वैल्यू कहाँ से कहाँ है? ज़ीरो से ज़ीरो के बराबर है, वन से छोटी है। कोई बताओ, कोई वैल्यू? पॉइंट फोर है ना?
पॉइंट एट
तो उसका इंटीग्रल पार्ट कितना आ जाएगा?
उसका ज़ीरो
ज़ीरो आ जाएगा। वही तो ड्रॉ किया गया है। Y equal to zero line draw करी गई है, ज़ीरो से लेके वन तक के लिए। इसकी वैल्यू हमेशा ज़ीरो है। देख रहे हो ना? Zero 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 zero. ठीक? और अगर x क्या है? वन से बड़ा है, लेकिन टू से छोटा है। एग्जैक्टली टू नहीं है, टू से छोटा है, वन पॉइंट नाइन नाइन हो जाएगा, लेकिन टू नहीं होगा। तब बताओ इसका, अगर इसमें से कोई x pickup करेंगे तो उसकी वैल्यू कितनी आने वाली है? वन आने वाली है। मतलब ये y equal to one line draw करें, ये y equal to zero line draw किया है। अब y equal to क्या ड्रॉ करें हम? वन लाइन ड्रॉ करें। समझ में आया? तो ये y equal to one line है, लेकिन पूरा लाइन नहीं प्लॉट कर देंगे, क्योंकि हमने एक दायरा बांधा था वन से लेके टू तक, और टू पे ओपन इंटरवल है, इक्वलिटी नहीं है, इसीलिए हमने यहाँ पे, ठीक है। अब क्या हो जाएगा अगर हम बात करें, अच्छा ये हम इसका मतलब कि यहाँ पे x equal to one, ये गड़बड़ है, इक्वलिटी इस साइड में रहेगी ना, टू पे ऊपर चला जाएगा, जंप कर जाएगा, ठीक है, समझ आ गया। अब देखिए, अब ये समझ आ गया ना कि जो बनेगा that look like a step structure, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, स्टेप फ़ंक्शन कहते हैं। अच्छा, अगर x की वैल्यू मान लीजिए और पहले ले लेते, कहाँ ले लेते, माइनस वन से बड़ा होता और ज़ीरो से छोटा होता, तो ये माइनस वन पे आ जाता, कहाँ जाता, माइनस वन पे, ठीक। और यहाँ पे हम इंक्लूड कर लेते और राइट हैंड साइड में एक्सक्लूड करते, ये बात समझ में आ गया, ठीक है। तो ये आपका स्टेप फ़ंक्शन, अगर फ़ंक्शन ग्राफ याद रखना चाहते हो तो ये याद रख सकते हो। रही बात अपने क्वेश्चन करने की, तो क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं। क्वेश्चन हमें कहा गया, पहले ग्राफ से अप्रोच करते हैं, फिर एल्जेब्रिक अप्रोच बताएँगे, है ना। तो हम कहेंगे कि ये जो लेफ़्ट हैंड लिमिट वैल्यू LHL दिख रहा है, L H L left hand behaviour किसका, सिग्नम किसका देख रहे हैं, ये एफ़ एक्स मान ले रहे हैं, तो एफ़ एक्स हो गया। अब बताइए किसके अराउंड में देखना है, x equals to one के लेफ़्ट में देखना है, तो x equals to one के लेफ़्ट में फ़ंक्शन की वैल्यू कितनी है, यहीं पे है, कितनी है, ज़ीरो। ये बात समझ में आया ना। तो लेफ़्ट हैंड लिमिट कितनी दिख रही है, एल एच एल डायरेक्ट लिख रहे हैं ज़ीरो।
और R H L right hand behaviour या राइट हैंड लिमिट, तो राइट हैंड देखिए वन के राइट से आते हैं, इधर से आते हैं, तो वन के राइट से हाइट कितनी है, प्लस का वन है। इसका मतलब लिमिट एग्जिस्ट कर रही कि नहीं कर रही है, बोलो? लिमिट नहीं कर रही है एग्जिस्ट, क्योंकि लेफ्ट हैंड बिहेवियर अलग है और राइट हैंड बिहेवियर अलग है। तो ये तो ग्राफ से हो गया। अब यही बात हम एल्जेब्रिक अप्रोच कर रहे हैं, बिना ग्राफ के नॉलेज के कर रहे हैं, और देखिए कैसे बड़े आराम से पहुँचते हैं डेफिनेशन के पैर पकड़ के, है ना। तो देखो अब हम स्टार्ट करेंगे एल्जेब्रिक अप्रोच। तो हम कहेंगे कि limit, left hand limit L H L that is limit, या हम क्या कहते थे, फंक्शन की वैल्यू वन से थोड़े कम पे, दैट मीन्स कितने कम पे, वन माइनस एच, और हो जाएगा लिमिट एच अप्रोचिंग टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब किसको याद रखते हैं, फंक्शन की डेफिनेशन को याद कर लिया। Limit h approaching to zero क्या हो जाएगा, ब्रैकेट में वन माइनस एच। अब ये देखिए, अब यहाँ पे आपको रुक के ठहर के डिसीजन लेना पड़ेगा, है ना। वन माइनस एच है, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो वन माइनस एच है, वन माइनस एच, ये वन से तो नीचे होगा, लेकिन जीरो से क्या होगा, ये ऊपर होगा। इसका मतलब कि इसकी जो फ्लोर वैल्यू है वो कितनी आने वाली है, जीरो आने वाली है। ये बात समझ में आया ना। तो ये वैल्यू हो, यहीं पे गलत होता है, यही नहीं समझ में आता लोगों को, इसकी वैल्यू जीरो हो गई। ये बात समझ में आया ना, डायरेक्ट लिख दिया हम लोगों ने। इसी तरह से हम लोग क्या निकालेंगे, right hand limit R H L. इसका मतलब वन के राइट में वन प्लस पे देखना है, और वन प्लस पे देखना है, इसका मतलब वन प्लस एच पे देखना है। That is limit h approaching to zero. That means अब किसको याद करेंगे, फंक्शन की डेफिनेशन को, इंटीग्रल पार्ट ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, limit h approaching to zero integral part of one plus h. अब देखिए वन प्लस एच है, वन प्लस एच तो ये वन से ऊपर होगा और टू से क्या होगा, नीचे। तो इसकी फ्लोर वैल्यू क्या नजर आ रही है, वन नजर आ रही है, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई, वन आ गई। ये हो गया सेकेंड रिजल्ट। तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट आ गया जो हम लोगों का ग्राफ से आया था। इसका मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट आगे कोट कर देंगे नॉट इक्वल। क्या लिखेंगे, since L H L not equal to R H L, therefore limit does not exist, limit does not exist.